प्रिज्ट आपको प्रेजनेशन दे चुके हैं यह कॉरिडॉर अगर बनेंगे यह पीपी मॉडल पे बनने जा रहे हैं यह कॉरिडॉर में एक जैसे बी आटी हम लोगों ने देखी थी हाँ पे वो तो नीचे थी उसके उज़े से तकलीफ हो रहे थी यहाँ पे बी आटी उपर होगी तो एक लेन जो है वो बसे के लिए होगी और दो लेन जो है वो दूसरे वेहिकल के लिए और दो लेन जो है उन exactly इतने minute लगेंगे, you can say मेरे को 4 minute लगेंगे, मेरे को 7 minute लगेंगे, हम metro से कह सकते हैं लेकिन bus में नहीं कह सकते हैं, bus में तो पता नहीं कहां जांग में फस जाएगी, आप ये भी नहीं कह सकते हैं, 20 minute लगेंगी कि ये घंटा लगेगा एक बार ही आपका elevated corridor उसमें, it is almost like a metro, आपकी dedicated bus corridor है और आपके जैसे metro stations हैं वैसे bus stations बनेंगे, you will actually go climb up और वहां पर आप बस पकड़ेंगे और bus next stop पे जाएगी at a particular speed, तो आपको exactly बताएगी मेरे को bus यहां से यहां तक इतने minute के अंदर पहुचा देगी, तो आपको वो buss का comfort भी मिलेगा, certainty भी मिलेगी कि इतने time के अंदर मुझे bus पहुचा देगी, यह आने के बाद एक तरह से जो pay कर सकते हैं वो vehicles उपर जाएगे, लेकिन buss के उपर कोई toll tax नहीं होगा, buss will be free of toll tax जो central verge है और जो side में footpath है, वो कई तूटे पड़े हैं, और वहाँ पर यह मिट्टी है, और वो मिट्टी उड़ती है तो उसको green करने का और उनको वो करने का, tiles लगाने का काम शुरू किया गया है और हमें उमीद है, यह greening वाला जो काम है, यह October, November तक, reasonably काफी सारी सडकों के, हमारे पास 1260 km PWD की सडके हैं, बाकि सारी MCD के अंडर में आती हैं, तो MCD के ओपर अभी हमारा कंट्रोल नहीं है, लेकिन अगर हमने एक साल में दिल्ली की सारी सडके, PWD की सारी सडके कर दीं, तो next year जब MCD जीतेंगे तो उसके बाद MCD की भी सारी सडके हम लोग,